मीनियेचर हाउस मीनियेचर कुकिंग एक गाव में गुरुदास नाम का एक करोड़ पती रहता था उसके कई सारे व्यापार हुआ करते थे एक दिन गुरुदास की पतनी नम्रता ओ जी आज हमारे विहान का जनम दिन है खीर बनाती हूं जी गुरुदास जनम लेकर क्या बड़ा काम कर लिया उसने खीर वीर की कोई जरुरत नहीं है सब बेकार का खर्च ये संजे कहा मरा है यूं कहा नम्रता आज उनकी शादी की सालगिरा है आने में देवी होगी ऐसे कली कहा जी यूं बोली वो शादी की सालगिरा को अच्छे से मनाए तब तक मैं अपने काम रोक कर बैटूँ अभी जाने वाले रास्ते पर ही उसका घर आता है न उसको ले चलूँगा साथी यूं कहा नम्रता सर पकड़ ली मन में पूरी खान दन बैट के खाये तब भी कम ना पड़े इतनी जायजात कमाये कम से कम बच्चे के जनम दिन पर खीर भी खाने की किस्वत नहीं है तु यूं सोची गुरुदास अपने मुनीन संजे के घर के आगे कार रोक कर जोड़ जोड़ से हौन बजाया संजे उसकी पत्नी सिया दोनों भार आए संजे सर आप मेरे घर आए यकिन नहीं कर पा रहा हूं सर आज हमारी शादी की साल गिरा है मेरी पत्नी ने खीर बनाई है जरा खा कर जाये सर यूं कहा देखने में स्वादिष्ट और खुशबुधार खीर से तो उसकी मुँ में पानी आने लगा कुछ नहीं कह सका तो घर के अंदर गया सिया कब बनाया हुआ खीर खाया उस रात गुरुदास नमरता से मैं कल पेट भर कर खीर खाने की सोच रहा हूं यूं कहा नमरता ने जो सुना वो यकीर नहीं कर पाई बहुत खुशी हुई जी उसमें κ्या है गाउन भर के लिए खीर बना देती हूं क्यों वो खर्चा नहीं है यूं कहा तब नमरता ठीक है जी सिर्फ आप के लिए मेरे लिए और बच्चों के लिए बना देती हूं यूंबोली गुरुदाज अब तुमें और बच्चों पर क्यों खर्च करूँ? खीर मैं अकेला खाऊं तो नहीं चिलेगा क्या? यूंबोली गुरुदाज तुम्हारे बारे में मैं नहीं जानता क्या? घर पर खीर बनाओगी तो वो महक से बच्चे जित करेंगे तब मेरे खाने के लिए क्या बचेगा? तुम खीर के लिए जो जो चीजे चाहिए वो पैक करके दे दो मैं जंगल में जाकर खीर बनाकर खाऊंगा यूं कहा? नम्रता सर पकड़ ली अगले दिन गुरुदास खीर के लिए जो भी चीजे चाहिए थी वो सब लेकर जंगल में गया फिर जंगल में चूला जला कर खीर तयार किया खीर खाए उतने में वहाँ चार चोर आ गये गुरुदास को खूब मार कर पेट से बांध कर उसका बनाया खीर सब खा गया और चले गया गुरुदास क्या करे समझ नहीं पाया एक तरफ से भूग तो दूसरी तरफ से चोट का दर्द बरदाश नहीं कर पा रहा था इतने में वहाँ एक लिली पुटाया गुरुदास को देखकर अरे आप कौन हो शेरीर पर ये चोट केसी यहाँ पास में ही मेरा घर है चलिए चलते हैं कैकर गुरुदास को बांधी हुई रसी खोला गुरुदास को अपने घर ले गया वो छोटे से घर को देखकर गुरुदास आस्चिरिया में था वो बहुत प्यारा सा था गुरुदास आस्चिरिया से वो घर की और देखता रह गया वो लिलिपुट पास में से कुछ पत्या लेकर आया और उसका रस निकाल कर गुरुदास के चोड़ पर लगाया गुरुदास से आप आराम कीजिये मैं मिंटों में खाना लगाता हूँ यूं कहा लिलिपुट चूला लगाया जरासी आग की आज पर छोटे छोटे बरतनों में अलग अलग प्रकार के पक्वान बनाने लगा गुरुदास उस लिलिपुट को आस्चिरिया से देखता रह गया गुरुदास जब देख रहा था तो वहाँ मिनी पिज्जा, मिनी एक बिर्यानी, चिकन लेक पीसिस, मंचूरिया ऐसे अलग अलग पक्वान परोसा गुरुदास को भोजन के लिए बुलाया गुरुदास लिलिपुट से मैं जिंदिगी में करीब हजार करोड तक कमाया हूँ लेकिन इतने प्रकार के पकवान को आखों से एक साथ कभी नहीं देखा आप मिन्टों में इतना कुछ बना दिये आपके पास कितने करोड का जाइदाद है कि जिससे भी कभी जान पैचान नहीं थी उसे लाकर इतना खाना परोसे तुम लोग क्या रोज इतना खाना बना कर खाते हो यूँ पूछा वो लिलिपुट मेरे पास ये घर के अलावा कुछ नहीं है यूँ कहा गुरुदास तो फिर आपके पास कुछ पुछते निसोना या जेवर है क्या तब फिर से लिलिपुट उतने हजारो करोड हमारे साथ ऊपर आते हैं क्या या कभी हम उससे अपनी भुख मिटा सकते हैं मैं ये जंगल में दवा बनाने के लिए जड़ी बुटिया इखटा करके उन्हें बेजकर पैसे कमाता हूँ हम जो कमाते हैं वो खाने के लिए ही तो होता है जिस दिन जितना कमाओ उतना खाना का सकते हो मेरी किस्मत अच्छी थी तो आज ज़्यादा पैसे मिले इसलिए आपको पैट भर कर खाना परोस पाया यूं कहा गुरुदास को ऐसे लगा जैसे किसी ने उसे एक जटका दे दिया उस लिलिपुट के आगे हाथ जोड़ा उससे परोसा गया खाना खाया गुरुदास घर जाकर नमरता से जो हुआ वो बताया दिन बदिन जेडी बूटी बेचकर जीने वाला छोटा सा इंसान मेरे लिए इतना कुछ कर सका तो मैं इतना कमा कर क्या क्या करना चाहिए इतने समय तुमें और बच्चों को पेट भर कर खाना भी नहीं दिया और परेशान किया कल से रोज हमारे घर पर अन्नदान होगा जितने लोग भी खाना चाहे खा सकते हैं यूं कहा गुरुदास में आये इस बदलाव से नमरता बहुत खुश हुई